आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जो है directorate of secondary education Odisha में आई हुई, राइट। और इसमें हम लोग सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो इस वेबसाइट पे जाके आपको फॉर्म फिल करना है और यदि आपको फॉर्म फिल करने में कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कर सकते हो, राइट। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे डेट, तो डेट आपका जो है यहाँ पे 23 अगस्त से 14 सितंबर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और यहाँ पे जो है आप देख सकते हो first week of October, right. तो इसमें जो है फर्स्ट वीक अक्टूबर में आपका जो है एग्ज़ाम हो सकता है। और यहाँ पे देख लेंगे वैकेंसीज, तो आप यहाँ पे देख सकते हो हिंदी टीचर में आपका जो है यहाँ पे 2055 वैकेंसीज हैं और संस्कृत टीचर में आपका 1304 वैकेंसीज हैं और फिजिकल एजुकेशन टीचर में 1260 वैकेंसीज हैं, राइट। और यहाँ पे देख लेंगे एज, तो एज आपका जो है 21 से 32 ईयर के बीच होना चाहिए, तो आप फॉर्म फिल कर सकते हो इस डेट तक। और यहाँ पे S C, S T, S E B C and women के लिए 5 ईयर तक का छूट होगा और डिसेबिलिटी कैंडिडेट के लिए 10 ईयर तक का छूट होगा एज में, राइट। और यहाँ पे देख लेंगे क्वालिफिकेशन, तो क्लासिकल टीचर के लिए यहाँ पे देखें तो आपका जो है संस्कृत के लिए, तो यहाँ पे आपका जो है बैचलर डिग्री वाले स्टूडेंट फॉर्म फिल कर सकते हैं। एक सब्जेक्ट आपका जो है संस्कृत होना चाहिए, वो ऑप्शनल हो या फिर ऑनर्स पेपर हो, राइट। और यहाँ पे जो है आपका बैचलर डिग्री में यहाँ पे आपका 50% रिजल्ट होना चाहिए और जो student S C, S T, P W D candidate है एंड एस ई बी सी है उसके लिए 45% एटलीस्ट रिजल्ट होना चाहिए, राइट। और यहाँ पे देख लेंगे हिंदी टीचर के लिए, तो इसमें जो है आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए और एक सब्जेक्ट आपका जो है यहाँ पे हिंदी होना चाहिए, चाहे वो ऑप्शनल हो या फिर ऑनर्स पेपर हो। और इसमें जो है 50% के साथ रिजल्ट होना चाहिए और जो student S C, S T, P W D and S E B C है उसके लिए जो, जो है यहाँ पे 45% एटलीस्ट रिजल्ट चाहिए। और यहाँ पे आपका जो है इसमें से कोई एक आपका जो है ट्रेनिंग क्वालिफिकेशन होना चाहिए, यहाँ पे आप देख सकते हो। और या फिर आपका जो बैचलर डिग्री होना चाहिए 50% के साथ। और यहाँ पे S C, S T, P W D and S E B C के लिए 45% एटलीस्ट आपका जो है यहाँ पे रिजल्ट होना चाहिए। और one of the following qualification, तो इसमें से कोई एक आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए, राइट। और यहाँ पे जो है और साथ में आपका जो है यहाँ पे ट्रेनिंग क्वालिफिकेशन होना चाहिए, यहाँ पे आप दिया हुआ है, इसमें से कोई एक आपका ट्रेनिंग क्वालिफिकेशन होना चाहिए। और यहाँ पे फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए देखें, इसमें जो ten plus two student form fill कर सकते हैं और मिनिमम 50% के साथ रिजल्ट होना चाहिए। और जो student S C, S T, P H, S E B C है उसके लिए 45% एटलीस्ट रिजल्ट होना चाहिए। और साथ में आपका जो है यहाँ पे सी पी ई डी या फिर बी पी ई डी या फिर एम पी ई डी जो है कोई भी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से होना चाहिए। और यहाँ पे जो है candidate must be able to read and write Odia, right. तो यहाँ पे जो है आपको पढ़ने और यहाँ पे लिखने के लिए आना चाहिए उड़िया लैंग्वेज। और यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ पे six hundred rupees application fee होगा। जो student S C, S T, P W D candidate है उसके लिए यहाँ पे four hundred rupees application charge होगा। और एग्ज़ाम जैसा मैंने अभी बताया फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में हो जाएगा, राइट। और यहाँ पे देख लेंगे सिलेक्शन मेथड, तो आपका जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, उसके बेसिस पे सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पे जो है पास करने के लिए दो पेपर होगा, राइट। तो फर्स्ट पेपर में यहाँ पे जो है ट्वेंटी फाइव नंबर एटलीस्ट आना चाहिए आपका, राइट। तो आपका जो है जो student S C, S T, P W D candidate हैं उसके लिए यहाँ पे एटलीस्ट ट्वेंटी परसेंट रिजल्ट होना चाहिए फर्स्ट पेपर में। और सेकेंड पेपर में थर्टी फाइव परसेंट रिजल्ट होना चाहिए। और जो student S C, S T, P W D candidate हैं उसके लिए थर्टी परसेंट रिजल्ट होना चाहिए एटलीस्ट सेकेंड पेपर में, राइट। और यहाँ पे देख लेंगे हम लोग और सारी चीज़ें। तो यहाँ पे देख लेंगे सैलरी, तो Hindi teacher and Sanskrit teacher के लिए देखें इसमें जो है sixteen thousand eight hundred eighty rupees per month की सैलरी होगी। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए देखें तो टेन थाउजेंड पर मंथ की सैलरी होगी, राइट। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे और सारी चीज़ें, तो यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है वैकेंसीज को फैक्टर कर दिया गया है, आप यहाँ पे देख लेना। और यहाँ पे हम लोग सिलेबस देख लेंगे, राइट। तो यहाँ पे जो है आपका 150 मिनट का एग्ज़ाम होगा और 150 क्वेश्चन होंगे, राइट। 150 नंबर का एग्ज़ाम होगा। और इसमें जो है यहाँ पे फर्स्ट पेपर देखें तो सभी पोस्ट के लिए, तो इसमें जो है 90 क्वेश्चन 90 नंबर का होगा और लैंग्वेज आपका उड़ीसा और इंग्लिश लैंग्वेज में पेपर आएगा। और आपका जो है general knowledge, current affair, reasoning ability and computer literacy and child development से आपका क्वेश्चन आएगा। और यहाँ पे जो है हम लोग देख लेंगे इसमें हिंदी टीचर के लिए पार्ट पेपर टू, तो इसमें सिक्सटी क्वेश्चन सिक्सटी नंबर का होगा और ग्रेजुएशन लेवल का क्वेश्चन आएगा और पेपर आपका हिंदी में आएगा और हिंदी से आपका जो है यहाँ पे एग्ज़ाम होने वाला है। और यहाँ पे संस्कृत टीचर के लिए देखें तो इसमें भी सेम ही है, आपका जो है यहाँ पे पेपर जो है देवनागरी लैंग्वेज में आएगा और संस्कृत सब्जेक्ट से एग्ज़ाम होगा। और फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए देखें इसमें भी सिक्सटी क्वेश्चन सिक्सटी नंबर का होगा और इसमें सी पी ई डी जो है यहाँ पे लेवल का एग्ज़ाम होगा और यहाँ पे उड़ीसा एंड इंग्लिश लैंग्वेज में पेपर आएगा और फिजिकल एजुकेशन से आपका क्वेश्चन आएगा, राइट। और, और इस नोटिफिकेशन में कुछ नहीं है। और यदि आपको इस नोटिफिकेशन में कोई भी डाउट होता है फॉर्म फिल करने में हो या इस नोटिफिकेशन के बारे में, तो आप कमेंट कर सकते हो, राइट। तो thank you for watching this video.